गुड इवनिंग साथियों, स्वागत है आप सभी का MANOJ ACADEMY में। और रोहित नाम है हमारा और आप देखना शुरू कर चुके हैं MANOJ ACADEMY और डिस्कस कर लेते हैं पर्यावरण शिक्षण अध्ययन को। और साथियों पेपर डिस्कस करेंगे 2011 का, ठीक है, 2011 का पेपर डिस्कस करना है अपन को। और साथियों 30 क्वेश्चन रहेंगे, 30 बटे 30 स्कोर आप लोग का रहना चाहिए। साथियों 30 बटे 30 स्कोर आप लोग का रहना चाहिए हर हालत में। तो करते हैं सेशन को शुरू। हम बात कर रहे हैं UPTET 2022 के लिए, ठीक है, पर्यावरण शिक्षण अध्ययन को डिस्कस कर लेते हैं। तो प्यारे साथियों आप लोगों की प्राथमिकता यही रहती है, सेशन को लाइक कर दीजिएगा एक बार और एक बार शेयर भी कर दीजिएगा सेशन को, ठीक है, एंड then करेंगे शुरू। ओके ओके डन। चलिए तो प्यारे साथियों करते हैं सेशन को शुरू। तो 2011 का पेपर अपन डिस्कस कर ही रहे हैं, जैसे कि आप लोगों ने देख ही लिया होगा। और हम बात करेंगे भाग नंबर 5 जो क्या पेपर में दिया गया होता है। हम बात कर लेते हैं पर्यावरण शिक्षण अध्ययन की, ठीक है। चलिए तो क्वेश्चन संख्या 121 नंबर यहाँ पर हमारा क्या कहता है, बिल्कुल प्रॉपर में आप लोगों को आं-, आंसर करना होगा, गलती ना हो किसी की भी। क्वेश्चन संख्या 121 नंबर की बात करेंगे, हवा में उपस्थित ऑक्सीजन का प्रतिशत लगभग कितना होता है, ठीक है, हवा में उपस्थित ऑक्सीजन का प्रतिशत लगभग कितना होता है। तो साथियों लगभग की यहाँ पर बात आप लोगों से पूछी गई है, तो 21% होता है ऑक्सीजन हवा में। देखो O2 की बात करेंगे डियर, O2 होता है बीस पॉइंट पिचानवे, सीक्वेंस में की बात करते हैं बीस पॉइंट पिचा, यानी कि बीस पॉइंट पिचानवे फिर बीस पॉइंट तिरानवे प्रतिशत, इसको बोलते हैं 21%। और बात करेंगे नाइट्रोजन की, नाइट्रोजन की बात करेंगे अठहत्तर पॉइंट जीरो तीन प्रतिशत, अठहत्तर पॉइंट जीरो तीन प्रतिशत पाई जाती है। बाकी सब अदर जो गैसें हो जाती हैं, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड की बात करेंगे, सी ओ टू की बात कर लेते हैं, तो इसकी मात्रा है जीरो पॉइंट जीरो तीन प्रतिशत है, ठीक है, जैसा आप लोग जानते हैं। Neon zero point zero zero अट्ठारह, हीलियम zero point zero zero five प्रतिशत और मीथेन जीरो पॉइंट जीरो जीरो सत्रह प्रतिशत पाई जाती है। तो फाइनली आंसर हो जाता है ऑप्शन संख्या अपना डी, 21%। आगे प्यारे साथियों अपन बढ़ते हैं, बढ़ते हैं 122 नंबर की तरफ कि परम तापक्रम पैमाना कौन सा है। चलिए परम तापक्रम पैमाना कौन सा है, अच्छे ढंग से आंसर कीजिएगा। सेल्सियस, फारेनहाइट, केल्विन या फिर हमारा ऑप्शन संख्या डी, यानी कि इनमें से सभी। सरकारी वाला ऑप्शन हमारा सही होगा क्या, देखिएगा डियर, बात करेंगे परम तापक्रम पैमाना की, तो देखिएगा सेल्सियस भी होता है, फारेनहाइट भी होता है और केल्विन भी होता है। तो आप लोगों का सभी का आंसर यहाँ पर आ रहा है ऑप्शन संख्या ओनली डी। तो जी हाँ, डी ऑप्शन यहाँ पर हमारा राइट हो जाता है। आगे बढ़े क्या, चलिए आगे अपन बढ़ते हैं। क्वेश्चन संख्या यहाँ पर हमारा है 123।
नंबर। चलिए प्रॉपर वे में आंसर करना होगा सभी साथियों को और थोड़ा सा खींच के ही चलेंगे चीज़ों को कि प्रकाश संश्लेषण संपादित होता है सभी पौधों द्वारा, सभी जंतुओं एवं पौधों द्वारा, सभी हरे पौधों द्वारा, फिर वायरसों द्वारा। तो प्रकाश संश्लेषण की बात करेंगे तो सभी हरे पौधों द्वारा संपादित होता है, ठीक है। प्रकाश संश्लेषण संपादित होता है सभी हरे पौधों द्वारा। तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा डियर? आंसर हो जाता है ऑप्शन संख्या ओनली सी। आगे प्यारे साथियों अपन बढ़ते हैं भाई, अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, क्वेश्चन संख्या बात करेंगे 124 नंबर की कि ध्वनि या ध्वनि प्रदूषण मापा जाता है। प्यारे साथियों क्वेश्चन संख्या कौन सा नंबर है यहाँ पे हमारा फोर्थ नंबर है। तो भाई आप लोग सेशन को शेयर नहीं कर रहे हैं, फटाफट से सेशन को शेयर कर दीजिएगा। लाइक तो आप लोग करते ही होंगे, हाँ बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और ध्वनि या फिर ध्वनि प्रदूषण मापा जाता है साथियों फोन में, डेसी में, डेसीबल में, फिर डेसीमल में। साथियों ध्यान से देखो, डेसीबल यहाँ पर हमारा राइट आंसर हो जाता है कि ध्वनि फिर ध्वनि प्रदूषण जो मापा जाता है साथियों वह मापा जाता है डेसीबल में। आगे बढ़ते हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं। देखो गजब क्वेश्चन है यहाँ पे भी हमारा, क्वेश्चन संख्या बात करेंगे 125 नंबर की, इनमें से कौन पर्यावरण के लिए हानिकारक है? समझ रहे हो, पर्यावरण के लिए जो हानिकारक की बात करेंगे तो कागज बिल्कुल आसानी से नष्ट हो जाता है, कपड़ा भी आसानी से नष्ट हो जाता है और धातु भी, लेकिन प्लास्टिक साथियों यह आसानी से नष्ट नहीं होती है। अगर आप लोगों ने देखा होगा कि अगर आज इसका, अगर आज इसका उत्पादन किया जाता है प्लास्टिक का और 400 वर्षों तक भी अगर आप लोग इसको ऐसा देखेंगे तो देखेंगे ना तो ऐसे का ऐसे ही यह मिलेगा। क्या हम बात करें प्लास्टिक की तो आंसर हो जाता है ऑप्शन संख्या ओनली डी। बढ़ते हैं डियर अगले प्रश्न की तरफ। क्वेश्चन संख्या यहाँ पर हमारा है 126 नंबर। चलिए 126 नंबर की प्यारे साथियों बात कर लेते हैं कि निम्न में से कौन विश्व ऊष्मायन का कारण है। भाई ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, भाई ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में ज्वाइन करें और ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। कि निम्न में से कौन विश्व ऊष्मायन का कारण है? जल प्रदूषण, मृदा प्रदूषण, वायु प्रदूषण, फिर ध्वनि प्रदूषण। तो विश्व ऊष्मायन की अपन बात यहाँ पर कर रहे हैं, आंसर देखिएगा हो जाता है हमारे यहाँ पे ऑप्शन संख्या वायु प्रदूषण, ठीक है। वायु प्रदूषण डिक्टो ही आंसर यहाँ पर हमारा हो जाता है, यानी कि ऑप्शन संख्या ओनली सी। क्लियर है क्या? ऑलराइट, चलिए आगे अपन बढ़ते हैं भाई। क्वेश्चन संख्या यहाँ पर हमारा है 127 नंबर। जी 127 नंबर आप लोगों से क्या कहा गया है 127 नंबर में कि महासागर पृथ्वी पृष्ठ के अधिकांश जगह आवृत किया जाता है जो लगभग है। साथियों जो लगभग है कितना आप लोग का आंसर रहेगा भाई? जो लगभग है सिर्फ और सिर्फ तीन बटे चार, तीन बटे चार यानी पृथ्वी की सतह का इकहत्तर प्रतिशत भाग जल से घिरा हुआ है। आप लोग बहुत अच्छे ढंग से जानते ही हैं। तो देखिएगा तीन बटे चार यहाँ पर हमारा बहुत अच्छे ढंग से राइट आंसर हो जाता है। अगर मैं आप लोगों से पूछूं कि विश्व महासागर दिवस कब मनाया जाता है, विश्व महासागर दिवस कब मनाया जाता है, विश्व महासागर दिवस मॉर्निंग की क्लास में मैंने आप लोगों से क्वेश्चन पूछा था बहुत अच्छे ढंग से, विश्व महासागर दिवस। तो डियर आप लोग का आंसर क्या रहेगा? हाँ बिल्कुल, लगातार बहुत बेस्ट आंसर आप लोग यहाँ पर कर रहे हैं। देखो विश्व महासागर दिवस की बात करेंगे तो 8 जून को साथियों यह मनाया जाता है। कब साथियों? 8 जून को ये विश्व महासागर दिवस मनाया जाता है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन संख्या यहाँ पर हमारा है 128 नंबर। जी हाँ, 128 नंबर की अपन बात करेंगे। स्लेक्ट स्लेक्टाइट एवं स्लेगमाइट में निक्षेपण होता है। स्लेटाइट एवं स्लेगमाइट में निक्षेपण होता है सिलिका का, मैग्नीशियम कार्बोनेट का, कैल्शियम कार्बोनेट का, फिर सोडियम कार्बोनेट का। तो देखो डियर आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर हमारा आंसर हो जाता है ऑप्शन संख्या सी, कैल्शियम कार्बोनेट का। ठीक है प्यारे साथियों, कैल्शियम कार्बोनेट का राइट आंसर यहाँ पर हमारा हो जाता है, यानी कि ऑप्शन संख्या ओनली सी। आगे अपन बढ़ते हैं, देखिएगा आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन संख्या यहाँ पर हमारा है 129 नंबर कि निम्न में से कौन वायु प्रदूषण का एक उदाहरण है। ढंग से देखिएगा, इनमें से कौन वायु प्रदूषण का एक उदाहरण है? कुहासा एवं धुआं एवं कुहासा, वाहनों से निकलने वाली गैस, जलती लकड़ी की चारकोल से निकली गैस, या फिर इनमें से सभी, यानी कि यहाँ पर हमारा ऑप्शन संख्या डी। तो बहुत सारे साथियों को ऑप्शन संख्या डी आ रहा है, बिल्कुल बेस्ट है डियर। देखिएगा धुआं और कुहासा, वाहनों से निकलने वाली गैस, जलती लकड़ी की चारकोल से निकली गैस और ऑप्शन संख्या डी हमारा सही आंसर हो जाएगा, यानी कि इनमें से सभी। आगे अपन बढ़ते हैं, देखिएगा आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन संख्या 130 नंबर की तरफ कि भारत तथा दूसरे देशों में प्रदूषण को रोकने के लिए बनाए गए नियम डैश का प्रयोग रोकते हैं। कागज के थैले, प्लास्टिक के थैले, नायलॉन के थैले, फिर चमड़े के थैले। तो देखिएगा कागज के थैले गलत और नायलॉन के थैले गलत यहाँ पर हो जाएगा, चमड़े के थैले। लेकिन यहाँ पर बात करेंगे प्लास्टिक के बारे में, हमने बहुत अच्छे ढंग से अभी भी पढ़ा है कि 400 वर्षों तक साथियों यह ऐसे की ऐसे ही रहती है। किसकी हम बात कर रहे हैं? हम बात कर रहे हैं प्लास्टिक की। तो डियर आंसर हो जाते हैं ऑप्शन संख्या ओनली बी।
क्लियर है ना? हाँ बिल्कुल क्लियर है। बहुत अच्छे ढंग से आप लोग लाइक कर दीजिएगा भाई, हैं? इतना लाइक करने में कंजूसी क्यों करते हैं, फटाफट से लाइक आप लोग कर दीजिएगा। आगे बढ़ते हैं साथियों, क्वेश्चन संख्या 131 नंबर की बात करते हैं। चलिए, पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण है। पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण कौन कौन सा है, कौन सा है, यह आप लोगों से पूछा गया है। वायु, तालाब, जल या फिर मृदा। तो देखो हम पेपर डिस्कस कर रहे हैं पर्यावरण शिक्षण अध्ययन का, पेपर डिस्कस कर रहे हैं 2011 का, ठीक है डियर, 2011 का अपन यहाँ पर पेपर डिस्कस कर रहे हैं। तो पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण कौन सा है डियर? आंसर हो जाता है आप लोग का तालाब। तालाब क्या है? पारिस्थितिकी तंत्र का एक उदाहरण है। तो इसका मतलब समझ रहे हो, बी ऑप्शन यहाँ पर हमारा राइट हो जाता है परफेक्ट वे में। आगे अपन बढ़ते हैं, देखिएगा क्वेश्चन संख्या यहाँ पर हमारा थर्टी टू, थर्टी टू कि कौन जीवीय कारक नहीं है। कौन यहाँ पर क्या है, जीवीय कारक नहीं है। पेड़ पौधे, जंतु, सूक्ष्म जीव या फिर प्रस्तर। जीवीय कारक यानी कि जो सांस नहीं लेता है। देखो पेड़ पौधे क्या हैं, जीवीय कारक हैं, जंतु जीवीय कारक हैं, सूक्ष्म जीव जीवीय कारक हैं। लेकिन बात करेंगे प्रस्तर, प्रस्तर मतलब समझ रहे हो, प्रस्तर का मतलब होता है पत्थर। तो यह साथियों पत्थर क्या है, जीवीय कारक की कैटेगरी में बिल्कुल भी नहीं आता है। तो फाइनली आंसर हो जाता है हमारा ऑप्शन संख्या ओनली डी। आगे अपन बढ़ते हैं, देखिएगा आगे बढ़ते हैं डियर, क्वेश्चन संख्या 133 नंबर की बात करते हैं कि अधिकतर पेड़ पौधे पाए जाते हैं कहां पर। बिल्कुल इजी है क्या? तो सच में बहुत इजी है और बिल्कुल साथियों क्या है, लड्डू ही क्वेश्चन है। ठीक है साथियों, क्या है, बिल्कुल ही लड्डू क्वेश्चन है साथियों। तो देखो अधिकतर पेड़ पौधे पाए जाते हैं स्थल मंडल में, जल मंडल में, वायुमंडल में, फिर प्रकाश मंडल में। वायुमंडल बिल्कुल गलत हो जाएगा, प्रकाश मंडल गलत हो जाएगा, जल मंडल का कोई भी लेना देना नहीं है। स्थल मंडल में साथियों पेड़ पौधे पाए जाते हैं। गजब आंसर आप लोग का सभी का आ रहा है। इसका मतलब समझ रहे हो, ए ऑप्शन यहाँ पर हमारा राइट आंसर अच्छे ढंग से हो जाता है। इसी के संदर्भ में बात करेंगे, ये वाला क्वेश्चन हमने बहुत बार पढ़ा है, प्रॉपर वे में पढ़ा है क्या? तो जी हाँ, बहुत अच्छे ढंग से हमने इसको पढ़ा है। सीएनजी संक्षिप्त रूप है, ऐसे पूछा गया आप लोगों से। क्या पूछा गया है? सीएनजी की फुल फॉर्म आप लोग को बतानी होगी। क्लीन नेचुरल गैस गलत है, क्लीन का कोई भी लेना देना यहाँ पर नहीं है, ठीक है। Compressed natural gas, carbonised natural gas, और यहाँ पर अदर ऑप्शन बिल्कुल ही बेबुनियाद है। आंसर हो जाता है कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, सीएनजी की यहाँ पर बात कर रहे हैं। ऑप्शन संख्या बी राइट आंसर यहाँ पर हमारा हो जाता है। आगे देखिएगा, बात करेंगे 136, वातावरण में अत्यधिक हानिकारक सल्फर मिश्रित गैस कौन सी है? वातावरण में, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, वातावरण में अत्यधिक हानिकारक सल्फर मिश्रित गैस की बात करेंगे तो एस ओ टू यानी कि सल्फर डाइऑक्साइड। सभी साथियों का बिल्कुल बेस्ट आंसर यहाँ पर आ रहा है, परफेक्ट आप लोग का यहाँ पर आंसर आ रहा है, गजब, बहुत बढ़िया, सभी का धन्यवाद डियर। तो आंसर हो जाता है ऑप्शन संख्या D S O two sulphur dioxide. ठीक है, आगे अपन बढ़ते हैं, क्वेश्चन संख्या यहाँ पर हमारा है एक सौ सैंतीस नंबर। चलिए, वायु प्रदूषण को कम किया जा सकता है साथियों। वायु प्रदूषण को आप लोग कैसे कम कर सकते हो? वृक्षों द्वारा, मछलियों द्वारा तो नहीं कर सकते, मछलियों का कोई भी लेना देना नहीं है, जंतुओं का भी कोई लेना देना नहीं है, और यहाँ तक कि सूर्य प्रकाश से भी आप लोग वायु प्रदूषण कम नहीं कर सकते। ज़्यादा से ज़्यादा वृक्ष लगाएंगे, ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग वृक्ष लगाएंगे तभी क्या कर सकते हैं, वायु प्रदूषण को कम किया जा सकता है। तो इसका मतलब है ऑप्शन संख्या ए राइट आंसर यहाँ पर हमारा हो जाएगा। आगे अपन बढ़ते हैं, देखिएगा अगले क्वेश्चन की बात करेंगे। कितना ही इजी क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया है कि भाई विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। विश्व पर्यावरण दिवस साथियों कब मनाया जाता है? आप लोग को पता ही चल गया होगा कि इजी है ना। हाँ, सच में बहुत ही इजी क्वेश्चन है, ठीक है, सच में बहुत ही इजी है। तो आप लोग सोचते हो कि भाई ये भी कोई क्वेश्चन है क्या, ये भी कुछ क्वेश्चन है क्या? तो जी हाँ, क्वेश्चन तो है, आप लोगों ने बहुत अच्छे ढंग से रटा होगा। ऑप्शन संख्या सी राइट आंसर हमारा हो जाता है पाँच जून। ठीक है डियर, पाँच जून यहाँ पर हमारा राइट आंसर अच्छे ढंग से हो जाता है। पाँच सितंबर भी नहीं होगा, पाँच जनवरी भी नहीं होगा और पाँच नवंबर भी नहीं होगा। ठीक है, आगे अपन बढ़ते हैं क्वेश्चन संख्या एक सौ उनतालीस नंबर की तरफ की सूर्य के हानिकारक किरणों से पृथ्वी को कौन सा स्तर सुरक्षित रखता है? आयन मंडल, ओजोन स्तर, क्षोभ मंडल या फिर चुंबक मंडल। तो जानते होंगे आप लोग भाई, ओजोन स्तर यहाँ पर हमारा राइट आंसर अच्छे ढंग से हो जाता है। आप लोग अब ये बताइएगा ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? सभी साथियों से रिक्वेस्ट है फास्टली आप लोग इसका आंसर कीजिएगा कि डियर ओजोन, ओजोन दिवस साथियों कब मनाया जाता है। बात करेंगे ओजोन दिवस की साथियों, ओजोन दिवस मनाया जाता है सिर्फ और सिर्फ कब? यह मनाया जाता है सोलह सितंबर को। ठीक है डियर, सोलह सितंबर को ओजोन दिवस मनाया जाता है। बिल्कुल बेस्ट आंसर आप लोग को यहाँ पर आ रहा है, thank you again and again. आगे अपन बढ़ते हैं, देखिएगा थोड़ा सा फास्ट ही चीज़ों कर लेंगे, हालांकि आपका स्कोर साथियों तीस बटे तीस आना चाहिए। ठीक है, तीस बटे तीस आप लोगों का आना चाहिए हर हालत में। आगे बढ़ते हैं कि किसी जगह के फ्लोरा तथा फोना सूचित करता है, किसी जगह के फ्लोरा तथा फोना सूचित करता है पेड़ पौधे एवं जंतुओं को, मछलियों एवं पेड़ पौधों को, जंतुओं एवं मछलियों को, पक्षियों एवं पेड़ पौधों को। फ्लोरा और फोना की बात करेंगे, आंसर हो जाता है ओनली वन ऑप्शन की पेड़ पौधे एवं जंतुओं को साथियों यह सूचित करता है। ठीक है, चलिए आगे अपन बढ़ते हैं और देखिएगा हमारे पास कितने क्वेश्चन बचे हैं। हमारे पास अब बचे हैं मात्र दस क्वेश्चन। ठीक है, मात्र दस क्वेश्चन हमारे पास और बचे हैं। चीज़ों को थोड़ा सा फास्ट करेंगे और भाई एक बार सेशन को शेयर कर दीजिएगा जी, शेयर कर दो फटाफट से भाई। और जिन साथियों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है फटाफट से अभी चैनल को सब्सक्राइब आप लोग कर लीजिएगा। 141 नंबर की बात करेंगे कि विश्व ऊष्मायन के लिए निम्न से कौन एक कारक है। विश्व ऊष्मायन के लिए निम्न से कौन एक कारक है? वाहनों से निकली गैसें, पेड़ पौधों से निकली गैसें, भट्टियों से निकली गर्म हवा या फिर रसोई गैस। ध्यान से देखो एंड then answer कीजिएगा। विश्व ऊष्मायन के लिए निम्न से कौन एक कारक है? तो परफेक्ट आप लोगों का आंसर आ रहा है यहाँ पे। आंसर हो जाता है ऑप्शन संख्या ओनली वन, है ना, ओनली वन यहाँ पर हमारा राइट आंसर अच्छे ढंग से हो जाता है कि वाहनों से निकली गैसें, वाहनों से निकली गैसें परफेक्ट आंसर यहाँ पर हमारा हो जाता है। ठीक है क्या? हाँ बिल्कुल ठीक है। आगे अपन बढ़ते हैं, देखिएगा आगे अपन बढ़ते हैं कि धातु में प्रस्तर किसे कहा जाता है। धातु में प्रस्तर डियर किसको कहा जाता है? देखते हैं कितने साथी परफेक्ट आंसर यहाँ पर बता पाते हैं। चलिए, बिटुमिन, बॉक्साइट, मेटलाइड या फिर अयस्क। धातु में प्रस्तर की बात की जा रही है, ध्यान से देखते रहिएगा। तो धातु में प्रस्तर साथियों अयस्क को कहा जाता है, अयस्क को ही धातु में प्रस्तर की संज्ञा दी जाती है। ठीक है, और एल्यूमिनियम किसका अयस्क के साथियों यहाँ पर बात करेंगे तो बॉक्साइट है ना, इस प्रकार से संबंधित है। तो यहाँ पर देखो आंसर हो जाता है ऑप्शन संख्या ओनली डी। आगे बढ़े क्या? चलिए आगे अपन बढ़ते हैं डियर। क्वेश्चन संख्या बात करेंगे 143 नंबर की। पेड़ पौधे प्रदूषण को घटाते हैं क्योंकि वे अवशोषण करते हैं। कितना इजी क्वेश्चन है, लेकिन ध्यान से आंसर कीजिएगा, इजी के चक्कर में आप लोग गलत ना करें। और देखिएगा हमारे पास सात क्वेश्चन और बचे हैं और फिर से मैं आप लोग को याद दिलाना चाहूँगा तीस बटे तीस स्कोर आप लोग का रहना चाहिए। कमेंट बॉक्स में बताना होगा क्लास खत्म होने के बाद, ऑफलाइन जो कमेंट रहते हैं उसमें कमेंट कीजिएगा क्लास कैसी लगी और आप लोग का स्कोर कितना रहा। ठीक है, पेड़ पौधे प्रदूषण को घटाते हैं क्योंकि वे अवशोषण करते हैं किसका? डियर कार्बन डाइऑक्साइड का, यानी कि CO2 का साथियों वह अवशोषण करते हैं। बी ऑप्शन यहाँ पर हमारा राइट आंसर अच्छे ढंग से हो जाता है। आगे डियर अपन बढ़ते हैं कि भूकंप मापा जाता है। भूकंप मापा जाता है बोफोर्ट पैमाने में, डेसिबल में, न्यूटन में, फिर रिएक्टर पैमाने। भूकंप जो मापा जाता है बिल्कुल, यहाँ पर जो साथी डी बता रहे हैं कि सर रिएक्टर पैमाने में मापा जाता है भूकंप, तो जी हाँ, आप लोग बिल्कुल सही कह रहे हैं, परफेक्ट आप लोग कह रहे हैं कि भूकंप मापा जाता है रिएक्टर पैमाने में। आगे देखिएगा क्वेश्चन संख्या यहाँ पर हमारा है 145 नंबर, महासागरों में जल स्तर वृद्धि का कारण क्या है? महासागरों में जल स्तर वृद्धि का कारण है ध्रुवीय प्रदेश में बर्फ का पिघलना, अत्यधिक वर्षा, अम्ल वर्षा या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिएगा अत्यधिक वर्षा गलत, अम्ल वर्षा ये भी गलत हो जाएगा और इनमें से कोई नहीं, ये तो हमारा पहले से ही गलत है। तो फाइनली देखो आंसर हो जाता है कि ध्रुवीय प्रदेश में बर्फ का पिघलना। ठीक है डियर, ध्रुवीय प्रदेश में बर्फ का पिघलना सही आंसर हो जाता है ऑप्शन संख्या क्या, ओनली वन ऑप्शन। ठीक है, चलिए आगे अपन बढ़ते हैं, देखिएगा आगे बढ़ते हैं भाई, क्वेश्चन संख्या यहाँ पर हमारा है 146 नंबर, 146। इनमें से कौन सी अंतर्राष्ट्रीय संस्था पूरे विश्व में पर्यावरण सुरक्षा की देखभाल करती है? पूरे विश्व की बात कर रहा है डियर, पूरे विश्व की यहाँ पे बात कर रहा है, तो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ यहाँ पर हमारा सही आंसर अच्छे ढंग से हो जाता है। ठीक है, इसकी स्थापना की बात कर लेते हैं प्यारे साथियों, अपन बात कर लेते हैं इसकी स्थापना की। तो इसकी स्थापना कब की गई? 1961 को। इसकी स्थापना साथियों कब की गई थी? सन 1961 को इसकी स्थापना की गई थी। क्लियर है ना? चलिए आगे अपन बढ़ते हैं डियर, क्वेश्चन संख्या यहाँ पर हमारा है एक सौ सैंतालीस नंबर 147 कि कीटनाशियों के अत्यधिक इस्तेमाल से होगा वायु प्रदूषण गलत, ध्वनि प्रदूषण इसका भी कोई लेना देना नहीं है, और इनमें से सभी बहुत सारे साथी बता रहे होंगे, लेकिन ये भी हमारा गलत है साथियों। कीटनाशकों के अत्यधिक इस्तेमाल से साथियों क्या होता है, जल प्रदूषण की समस्या बहुत ज़्यादा होती है। क्या होती है साथियों? जल प्रदूषण की समस्या बहुत ज़्यादा होती है। आंसर हो जाता है ऑप्शन संख्या ओनली सी। इसी के संदर्भ में बा-, बात करेंगे 148 नंबर की। इसके बाद हमारे पास दो क्वेश्चन और बचे हैं, उनचास और 50। ठीक है, चलिए कि लवण जो जल का अवशोषण करता है कहलाता है। बहुत फास्ट आंसर कीजिएगा भाई, और फिर से कहना चाहेंगे बार बार नहीं कहते भाई, लेकिन आप लोग मजबूर कर देते हो भाई, आप लोग लाइक का बटन दबा दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लो अभी, ठीक है, और ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुप में शेयर भी कर दीजिएगा। क्वेश्चन संख्या 148 नंबर की बात करेंगे, हाइग्रोस्कोपिक लवण, हाइगो हाइग्रोस्कोपिक लवण, यहाँ पर हमारा ऑप्शन संख्या ए राइट आंसर अच्छे ढंग से हो जाता है। ठीक है, चलिए आगे अपन बढ़ते हैं। देखो क्वेश्चन संख्या यहाँ पर हमारा है एक सौ उनचास नंबर की पारिस्थितिकी, पारिस्थितिकी तंत्र एवं प्राकृतिक अधिवासों का संरक्षण तथा उनके प्राकृतिक वातावरणों में प्रजातियों का जीवनक्षम जनसंख्या का रखरखाव एवं प्रतिप्राप्ति के लिए प्रयुक्त पद है।
क्रोड संरक्षण, स्वस्थानीय संरक्षण, अपस्थानीय संरक्षण, फिर परिधीय संरक्षण। आप लोग जानते होंगे तो आंसर हो जाता है स्वस्थानीय संरक्षण। स्वस्थानीय संरक्षण बेस्ट ऑप्शन यहाँ पर हमारा हो जाता है ऑप्शन संख्या बी। अब प्यारे साथियों ये रहेगा आज के सेशन का अपना लास्ट क्वेश्चन, ठीक है। आज के सेशन का यहाँ पर हमारा ये रहेगा लास्ट क्वेश्चन। चलिए देखते भी आप लोग का आंसर क्या रहता है। यहाँ पे भी, यहाँ पे 150 नंबर में सामुद्रिक कच्छपों को जीवंत जीवाश्म कहा जाता है क्योंकि वे 150 मिलियन वर्षों से भी अधिक समय से पृथ्वी पर उपलब्ध उपस्थित हैं। भारतीय उपमहाद्वीप के जल भागों में पाए जाने वाले पाँच प्रजातियों के समुद्री कच्छप में सबसे अधिक संख्या किसकी है? कनेप्स रिडले, लागर loggerhead, olive Ridley, फिर फ्लैक्ट बैक। तो देखो यहाँ पे आंसर हमारा हो जाता है ओलिव रिडले, ठीक है dear, olive ridley perfect answer हमारा हो जाता है ऑप्शन संख्या सी, ठीक है डियर। चलिए तो कमेंट कीजिएगा, ऑफलाइन आप लोग कमेंट करना होगा। तीस में से आप लोग का स्कोर कितना रहा। हालांकि तीस बटे तीस स्कोर आप लोग का बहुत सारे साथियों का आ रहा है बिल्कुल बेस्ट तरीके से। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। और सेशन कैसा लगा आप लोग मुझे बताइएगा ऑफलाइन कमेंट करके। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और लाइक भी आप लोग कर दीजिएगा। जिन साथियों ने सेशन को लाइक नहीं किया है लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। एक चीज़ इन, एक इन्फॉर्मेशन और मैं आप लोग को देना चाहूँगा डियर, जिन साथियों को यूपी टेट्स के नोट्स मंगाने हैं इस नंबर पर आप लोग व्हाट्सअप कर दीजिएगा eight nine eight nine three seven zero eight five zero eight seven, ठीक है। बात करेंगे प्राइस की, मात्र एक हज़ार रुपये के नोट्स हैं साथियों। आप लोग को घर बैठे आप लोग को नोट्स प्रोवाइड हो जाते हैं। इसमें आप लोग को पांच सब्जेक्ट मिलते हैं, ठीक है, जो कि यूपी टेट में आते ही आते हैं, ठीक है डियर। चलिए तो ख्याल रखिएगा अपना, मिलते हैं डियर नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।